Dear student welcome to my YouTube channel Singh classes दोस्तों number system का एक बहुत ही बेहतरीन टाइप मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जिससे रिलेटेड दोस्तों आपसे अभी अभी जो फ़िलहाल में आपके एग्ज़ाम हो रहे हैं, वहाँ यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों बार बार पे पूछा जा रहा है, ठीक है? दोस्तों टाइप है आपका कि अंकों पर आधारित संख्याएँ लिखना। और दोस्तों क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, जो कि आपको साइड में यहाँ पे थंबनेल में दिखाई दे रहे हैं कि तीन अंकों वाली ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जिसमें सभी अंक विषम है। या फिर दोस्तों आपसे पूछ लिया जाए कि एक हज़ार अंकों की कितनी धनात्मक संख्याएँ संभव है तो दोस्तों ये जो टाइप है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आपके जो अभी अभी एग्ज़ाम हो रहे हैं, लेटेस्ट आपके जो एग्ज़ाम हो रहे हैं, वहाँ यहाँ से दोस्तों क्वेश्चन आ रहा है। लेकिन दोस्तों थोड़ा सा क्वेश्चन अगर चेंज भी हो जाए तो आपको कैसे उसको चुटकियों में सॉल्व करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझ लेते हैं इस नए वाले टाइप को कि अंकों पर आधारित संख्या लिखने से रिलेटेड अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको कैसे उसको चुटकियों में सॉल्व करना है। देखिए मैं डियर स्टूडेंट, हम बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं कि अंकों पर आधारित संख्याएँ लिखना, ठीक है। अब my dear student एक बात मुझे बताइए कि जब हम कोई नंबर लिखते हैं तो हमें कौन कौन से digit की आवश्यकता होती है? कि भैया जब हम कोई नंबर लिखते हैं तो हमें कौन कौन से digit चाहिए? तो आप कहेंगे कि सर ज़ीरो की ज़रूरत होती है हमको हमको ज़रूरत होती है वन की, हमको ज़रूरत होती है टू की, थ्री की, फोर की, फाइव की, सिक्स की, सेवन की, एट की और नाइन की, ठीक है। मतलब किसी भी नंबर को लिखने के लिए आपको ज़रूरत होती है zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight और नाइन, ठीक है। अब my dear student आपसे कोई भी कह दे कि आप जो है एक नंबर लिखिए, आप उससे कहेंगे सर मैं क्या नंबर लिखूं, तो भाई टीचर ने आपसे बोल दिया कि आपको 325 लिखना है, तो आप लिख देंगे ऐसे कि हमको क्या लिखना है 325। तो आपसे वो क्या क्या पूछेगा, आपसे पूछेगा कि my dear student इसमें जो digit है वो कितने हैं, कहेंगे एक दो तीन है, कितने हैं, तीन हैं। आपसे पूछ लेगा digit कौन कौन से हैं, तो आप कहेंगे कि सर दो तो ऑड हैं, दो digit तो क्या हैं, ऑड हैं, और एक digit जो है आपका इवन है। बात है समझ में, दो ऑड हैं और एक इवन है, ठीक है कि नहीं।
तरीके से आपके क्वेश्चन भी यहाँ से बनने लगेंगे। आप कहेंगे कि सर हमने तो, आपने कहा था कि 325 आपको लिखना है, तो हमने लिख दिया 325। आपने पूछा तो digit कितने हैं, तो हमने लिख दिया तीन है। आपने पूछा कि कौन कौन से digit हैं, तो भाई आपने कह दिया कि दो ऑड हैं और एक इवन है। मतलब यहाँ से जब हमने 325 को लिखा तो हमें पता चला कि ये जो digit दे रखी हैं इन्हीं से कोई ना कोई नंबर आपका लिखा जाएगा। इनके अलावा ऐसा कोई digit नहीं है जिससे कोई नंबर लिखा जाए, ये आप भी जानते हो, ठीक है, कि भैया जीरो से नौ तक के अंकों का इस्तेमाल करके, मतलब digit का यूज करके कोई भी नंबर आपका लिखा जा सकता है, कोई भी संख्या आपकी लिखी जा सकती है, या बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे जरूरी है क्या, देखिए सबसे जरूरी ये है कि इसमें my dear student आपके और digit कौन कौन से हैं, ठीक है, और digit कौन कौन से हैं। देखिए एक तो आपका वन है और एक आपका थ्री है, एक आपका फाइव है, एक आपका सेवन है, एक आपका नाइन है। ऑड होता है मतलब आपका विषम। ये भी जरूरी है कि यहाँ पर जो स्टूडेंट वीडियो हमारी देखते हैं वो देखते हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइप्स के स्टूडेंट, दोनों टाइप के नहीं, दोनों मीडियम के स्टूडेंट यहाँ पे वीडियो देखते हैं, ठीक है। दूसरी बात my dear student, अगर आपसे कहा जाए कि इसमें इवन बताइए कि इवन digit कौन कौन से हैं, सम, तो आप कहेंगे सर टू होता है, फोर होता है, सिक्स होता है, एट होता है, लेकिन जीरो हमारा इवन नहीं होता, लेकिन आपका इसी में आएगा इवन। अब क्यों आएगा my dear student, आपसे कहा जाए कि 640 क्या है आपका, तो आप कहेंगे सर इवन है, क्योंकि टू से पूरी तरह से डिविजिबल है। लेकिन हम जो जानते हैं इवन जो स्टार्ट होते हैं टू फोर सिक्स एट ऐसे होते हैं, लेकिन यहाँ पर इवन में जीरो को माना जाएगा, ये बात को माइंड में रख लेना, ठीक है कि नहीं। अब आपको इनके क्वेश्चन को करने के लिए केवल इतना ध्यान रखना है कि हमारी जो digit होती हैं वो होती हैं one two three four five six seven eight nine और टेन। कितने digit होते हैं total my dear student? Ten, ठीक है। और जिसमें से फाइव होते हैं आपके इवन और फाइव होते हैं आपके ऑड, मतलब फाइव होते हैं ऑड और फाइव होते हैं इवन। बात आई समझ में? अब तो कोई समस्या नहीं है, आप कहेंगे सर ठीक है। अब सीधे चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ और हम बताएंगे आपको कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। देखिए मैंने जीरो से हाई लेवल तक के क्वेश्चंस में डाले हुए हैं, जिससे आपको कोई भी समस्या ना रहे, जिससे आपको ये ना लगे कि सर ज़्यादा डायरेक्टली आपने हार्ड हाई लेवल का क्वेश्चन करा दिया, इसका पैटर्न नहीं समझ में आया। सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। एक एक क्वेश्चन आपको हम यूट्यूब पर मिलता है, लेकिन मैं आपको पूरा पैटर्न इसका समझाने वाला हूँ आज। देखिए मैं डियर स्टूडेंट, ध्यान से समझना है आपको कि क्वेश्चन है कि 10 अंकों की कितनी धनात्मक संख्याएं संभव है। How many ten digits positive number are possible. 10 अंकों की, 10 अंकों की मतलब क्या है, जैसे ये देखिए 10 अंकों की, जैसे ये कितने अंक की है, 3 अंक की। अब बात कर रहे हैं 10 अंकों, ठीक है। देखिए समझना है आपको कि दस अंकों की। अब my dear student मुझे एक बात बताइए, दस अंकों की संख्या का मतलब क्या हो गया कि जब हम नंबर लिखेंगे तो वंस ऐसे स्टार्ट करते हैं, टेंस, हंड्रेड, ठीक है, इस तरीके से, और फिर थाउजेंड इस तरीके से, तो हम सीधे सीधे यहाँ पे दस बना देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और यहाँ पे लिख देते हैं आपका, यहीं पे एक बढ़ा देते हैं दस, ठीक है, क्योंकि इधर हमारा चेहरा भी तो है, उस पर लिखा जाएगा, फिर फायदा क्या है। देखिए अब थोड़ा सा समझ लेते हैं। जब आपसे कहा जाता कि तीन अंक की लिखिए, कितने अंक की? तीन अंक की, तो आप क्या करते कि सर एक दो तीन, ठीक है, बात आई समझ में, यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है कि नहीं। अब देखिए धनात्मक, धनात्मक का मतलब क्या है कि आपकी जो दस digit थी, कितनी digit थी? दस, वो दस की दस आपकी धनात्मक में आएंगे, ठीक है कि नहीं, बात आई समझ में। आप कहेंगे सर ठीक है। अब हमको लिखनी कितनी की है? दस की। अब देखिए ध्यान से, एक चीज इसमें बहुत ज़्यादा जरूरी है जिसमें बच्चों को दिक्कत होती है। अब वो दिक्कत क्या होती है, वो सोचते हैं कि सर इसको पैटर्न को करने के लिए हम नाइन क्यों लेते हैं, टेन क्यों लेते हैं। तो सिंपल सा ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर my dear student मुझे बताइए कि तीन अंक का कोई नंबर लिखेंगे तो आप कोई भी लिख लीजिए, ये लिख दिया, ये तीन अंक का कहलाएगा। या फिर आपने ऐसा किया कि चार पाँच जीरो लिख दिया, ये भी आपका तीन अंक का कहलाएगा। लेकिन my dear student अगर मैं आपसे कहूं कि आपको जीरो फोर सिक्स लिखना है, तो क्या ये अंक जो है, जो नंबर जो है, वो जो नंबर जो है वो तीन अंक का कहलाएगा, तीन digit का नहीं कहलाएगा, वो आपका केवल फोर्टी सिक्स यहाँ पे कहलाएगा, तो ये दो digit का होगा। बात आई समझ में। अब my dear student मुझे बताइए, जब मैं कोई संख्या लिख रहा हूँ, ठीक है, क्या कर रहा हूँ, कोई भी संख्या लिख रहा हूँ, इस पैटर्न को बड़े ध्यान से समझिएगा। तो आपके यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर इस चीज को आपको समझना है, कहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, दस अंक लिखना हूँ, तो हमारी digit कितनी होती है आपको ध्यान रखना है, टेन होती है। आप कहेंगे सर टेन होती है digit, तो यहाँ पर टेन की टेन digit आ सकती हैं, यहाँ पे भी टेन digit आ सकते हैं, यहाँ पे भी टेन आ सकते हैं, यहाँ पे भी टेन आ सकते हैं, यहाँ पे भी टेन आ सकते हैं, यहाँ पे भी टेन, यहाँ पे भी टेन, यहाँ पे भी टेन, यहाँ पे भी टेन। लेकिन स्टार्टिंग में आपकी टेन digit नहीं आएंगी। क्यों नहीं आएंगी? तो किसी भी नंबर को आगे अगर जीरो लिख दिया गया, जीरो क्या कर दिया, अगर लिख दिया गया तो वो आपका नंबर नहीं होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, केवल नाइन digit रखेंगे। बात आई समझ में। अब थोड़ा सा और डीपली समझ लेते हैं कि my dear student हम बात कर रहे थे तीन अंक की। अगर मैंने कहा तीन अंक की, किसकी कहा तीन अंक की, तो my dear आप मुझे बताइए कि तीन अंक का कोई भी नंबर मैंने जैसे ये लिख दिया चार सौ छप्पन, तो इस जगह मैं कोई और भी लिख सकता था, नौ भी लिख सकता था, आठ भी लिख सकता था, सात भी लिख सकता था, छः भी लिख सकता था, पाँच भी लिख सकता था, चार भी लिख सकता था, तीन भी लिख सकता था, दो भी लिख सकता था, ज़ीरो, मतलब दस में से कोई ना कोई लिख सकता था। तो ऐसे ही यहाँ पे दस में से कोई ना कोई मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। ऐसे दस में से कोई ना कोई मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, दस में से कोई ना कोई यहाँ पे लिख सकता हूँ, दस में से कोई ना कोई यहाँ पे लिख सकता हूँ कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ किसी में से दस में से यहाँ तक मैं लिख सकता हूँ। लेकिन दस में से यहाँ पर नहीं लिख सकता क्योंकि मैं डियर स्टूडेंट मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है कि अगर ज़ीरो पहले है तो इसका मतलब ये आपका चौंसठ कहलाएगा, ना कि आपका 640, ठीक है। ये तो आप जानते हो। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में जो लिखे जाते हैं वो आपके कितने लिखे जाते हैं, नौ। अब हमको क्या करना है, केवल इनका सिंपली मल्टीप्लाई कर देना, ठीक कर देना my dear student, simply multiply यहाँ पे कर देनी। बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हो जाएगा ये नाइन और यहाँ पर हो जाएगा ये one two three four five six seven eight nine, ten की पावर नाइन। बात आई समझ में, ठीक है। My dear student, इससे एक चीज तो क्लियर हो गई, अगर आपसे पूछा जाएगा कि 10 अंक की कितनी धनात्मक संख्याएँ संभव है तो आपको 10 से एक कम करके लिख देना है 9 और 10 पर पावर लगा देनी है 9। ये आपका आंसर डायरेक्टली आ जाएगा, जो कि आ जाएगा ओनली थ्री सेकंड में। लेकिन पैटर्न आपके लिए समझाना बहुत ज़्यादा जरूरी था कि आपको कोई समस्या ना रहे कि सर ये ट्रिक कैसी है। देखिए और क्वेश्चन करते हैं ऐसा ही एक और, <clears throat> देखिए ये क्या कि एक हज़ार अंकों की कितनी धनात्मक संख्याएँ संभव है। तो आपको क्या करना है my dear student, एक हज़ार में से एक माइनस करना है तो कितना आ जाएगा नौ सौ निन्यानवे, ठीक है। और स्टार्टिंग में कितनी संख्या रहती है, नौ ही रहेंगी, तो आपको करना है यहाँ पे नौ और गुणा कर देना है दस की पावर नौ सौ निन्यानवे। केवल इतना ध्यान आपको यहाँ पे रखना है। तो इसका आंसर देखिए, इसका ऑप्शन मैंने नहीं बताया था, ऑप्शन आप देख लीजिए नौ गुणा दस की पावर नौ, और इसका ऑप्शन हो जाएगा my dear student नौ गुणा दस की पावर नौ सौ निन्यानवे, ठीक है। अगर my dear student कोई भी समस्या आए तो अगर आपसे पूछा जाए कि 500 अंक, 500 अंकों की, आपसे पूछा जाए कि 500 अंकों की कितनी आत्मक संख्याएँ संभव हैं, my dear student आपको करना क्या, आपको लिखना है सीधा नौ गुणा दस की पावर कितना, एक माइनस कर देना है चार सौ निन्यानवे। ये आपका आंसर आसानी से आ जाएगा। इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आपका आता है तो मैं आपसे कह रहा हूं ओनली पांच सेकंड में आप आंसर दे सकते हैं, ये मेरी गारंटी है। कितने सेकंड में? पांच सेकंड में आप दोस्तों आंसर दे सकते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं इवन और ऑड पर आपसे पूछा जाए तो कैसे आपको क्वेश्चंस का आंसर देना है। और ये एसएससी सीजीएल प्री का क्वेश्चन है, कोई ऐसा वैसा क्वेश्चन नहीं है। देखिए ध्यान से, देखिएगा कि तीन अंकों वाली ऐसी कितनी संख्याएं हैं जिनमें सभी अंक विषम हैं। देखिए my dear student, हमको पता है कि digit जो थी कौन सी, और विषम मतलब होता है और, और digit जो थी वो क्या थी, वन थी, ठीक है, थ्री थी, फाइव थी, सेवन थी और नाइन थी, ठीक है कि नहीं, ये digit थी। बात आई समझ में। अब थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं, और digit कितनी थी, फाइव थी, ठीक है। वैसे सिंपली digit कितनी होती है, दस होती है, ठीक है, ये आप ध्यान रखना कि digit कितनी होती है, दस होती है। अब my dear student तीन अंकों वाली, तो तीन अंकों वाली एक दो तीन आप ऐसे लिखेंगे, ठीक है। अब my dear student मुझे बताइए, यहाँ पर जीरो तो नहीं है, जीरो नहीं तो सीधा सीधा कि भैया पाँच की पाँच यहाँ पे आ सकती हैं, कि भैया एक भी आ सकता है यहाँ पे, तीन भी आ सकता है, पाँच भी आ सकता है, सात भी आ सकता है, नौ भी, यहाँ पे भी एक आ सकता है, तीन आ सकता है, पाँच आ सकता है, सात आ सकता है, नौ आ सकता है, यहाँ भी पाँचों, पाँचों की पाँचों आ सकती है, और यहाँ पे भी आपकी पाँचों की पाँचों आ सकती है। तो आपको कुछ नहीं करना my dear student, आपको सिंपली इनका मल्टीप्लाई कर देना। तो पचम पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस संख्याएं हो जाएंगी, जिसके सभी अंक क्या हो जाएंगे यहाँ पे ऑड हो जाएंगे। कैसे my dear student, एक सपोज कीजिए एक एक एक, ये भी ऑड हो गया। आपसे कहा जाए एक तीन पाँच, ये भी ऑड तीन अंक का हो गया। आपसे पूछा जाए छः, सॉरी छः नहीं है इसमें पाँच और सात ये नौ, ये भी आपका तीन digit का ऑड का हो गया, ठीक है, क्योंकि तीनों ऑड है। तो इस प्रकार से कितनी संख्या बनेंगी, एक सौ पच्चीस बनेंगे, ठीक है। तो इसका सिंपल सा ट्रिक मैंने आपको बता दिया, ओनली सेकंड्स में आप दोस्तों क्वेश्चंस का आंसर निकाल सकते हैं। तो ये जो क्वेश्चन था वो ऑड का था, मतलब विषम का था। अब हम करेंगे एक इवन का और इसी के साथ क्लास को समाप्त कर देंगे। और यहाँ से यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ओनली सेकंड्स में आप आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए my dear student, question में आपसे पूछा गया है कि चार अंकों वाली ऐसी कितनी संख्या है जिसमें सभी अंक सम हैं। चार अंकों वाली, तो एक दो तीन चार, कितने अंक वाली, चार अंक वाली, ठीक है। यहां तक तो कोई डाउट नहीं है किसी भी स्टूडेंट को, चार अंकों वाली। और हमको पता है सम की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, सम की। तो हमसे बात कर रहा है इवन की। इवन आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि इवन digit कौन सी होती है, टू फोर सिक्स एट और जीरो, ठीक है कि नहीं। अब my dear student मुझे बताइए, यहाँ पर पांचों की पांचों आ सकती है, क्योंकि ये भी पांच होती है, ये भी पांच आ सकती है, यहाँ पे भी पांच आ सकती है, यहाँ पे भी पांच आ सकती है, लेकिन स्टार्टिंग में आपकी चार आएंगी, क्योंकि जीरो स्टार्टिंग में नहीं आएगा। अगर जीरो स्टार्टिंग में आ गया तो थ्री digit का नंबर हो जाएगा, ना कि फोर digit का, क्योंकि आपसे फोर digit का नंबर कहा गया है यहाँ पे, ठीक है कि नहीं। तो ये समझना बहुत आपके लिए जरूरी था। तो इसको हम कर देंगे ओनली चुटकियों में सॉल्व कि यहाँ पे इन चारों में से कोई आ सकती है, तो केवल कितनी आ सकती है, चार यहाँ पे संख्या आ सकती है। अब हम कर देंगे सीधा यहाँ पे मल्टीप्लाई कि पचम पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस चौका हो जाएगा आपका पाँच सौ।
आंसर, ठीक है, इसका भी आंसर ये था, मैंने ऑप्शन पे टिक नहीं लगाया था, तो इसमें आपको कोई समस्या लेने की जरूरत नहीं है। ओनली सेकंड्स में दोस्तों आप इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ क्लास को समाप्त करते हैं और आपसे हमारा हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल से अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you for watching my video.